Hey guys, welcome to success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप सभी कैंडिडेट के लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूं। ऑयल इंडिया की तरफ से परमानेंट जॉब्स के लिए बम्पर वैकेंसी निकाली गई है, जो कि बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ITI पास, Diploma और डिग्री। इसमें से जो भी वैकेंसीज है इस रिक्रूटमेंट में ऑलमोस्ट 90% जो वैकेंसीज है guys only for ITI student के लिए है। तो ITI स्टूडेंट के लिए साल की 2023 की साल की अंतिम वैकेंसीज है, अंतिम सरकारी नौकरी है ये जो ऑयल इंडिया आपको देने जा रही है। तो ज़रूर अप्लाई करना, that is great opportunity, permanent job है, बिल्कुल नई और बिल्कुल फ्रेश रिक्रूटमेंट है। चलिए डिटेल में बात करते हैं कि कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ट्रेड फॉर्म भर सकते हैं, इलेक्ट्रिशियन, फिटर, वेल्डर, ईटीसी, बहुत सारे और भी ट्रेड है जो कि हम फुल नोटिफिकेशन वाले आपको टोटली बताने वाले हैं कि कौन-कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, एज क्या होगी। इसमें सैलरी बहुत अच्छी खासी दी जाती है क्योंकि ऑयल इंडिया, इंडिया में सिर्फ पहला ऐसा डिपार्टमेंट है जो ऑयल एंड गैस दोनों प्रोड्यूस करती है, ऑयल इंडिया। उसके बाद ही ओएनजीसी लागू आई थी। ओके गाइस, तो सबसे बड़ी डिपार्टमेंट है, तिनसुकिया में बेस्ड है। होपफुली नाम सुना सुना आपको लग रहा होगा अगर आपने जरा सा भी देखी हो तो। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं, डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करेंगे कैसे अप्लाई करना है, फॉर्म कैसे भरनी है, ए टू जेड प्रोसेस हम वीडियोस में ध्यानपूर्वक देखना ताकि आपको सारी डिटेल्स क्लियर हो सके। इससे पहले आगे बढ़ें, जितने भी ITI Diploma डिग्री स्टूडेंट है आप अपना ट्रेड अपना ब्रांच जरूर कमेंट करना, साथ में आपको कमेंट मिल जाएगी कि आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, और अपना स्टेट भी, क्योंकि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसमें अप्लाई नहीं करने वाले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो स्टार्ट होने। अगर आप अभी तक सक्सेस दिलीप को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें एंड नोटिफिकेशन पाने के लिए टेलीग्राम चैनल सक्सेस दिलीप का जरूर ज्वाइन कर लें। सो गाइस, ये है Official Notification advertisement of ये डब्ल्यू पी, आप देख सकते हैं 2023 28 डेट 23 दिसंबर 2012, ये सॉरी 30 दिसंबर 2023, यानी कि न्यू नोटिफिकेशन है, आज पब्लिश की गई है 31 दिसंबर को और होपफुली 31 जनवरी 2024 तक लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। ओके, और इसकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, एज लिमिट हो गया, सारा कुछ जो आपका डेट ऑफ कट ऑफ है 31 जनवरी तक है। सबसे पहले सैलरी देख लो, ये आपकी जो जॉब लगने वाली है ग्रेड 3 की जॉब होगी, पे स्केल आपका होगा 26,000 से लेकर 90,000। बहुत ज़्यादा सैलरी प्रोवाइड करती है आपको। पीएसयू में जो आपका पावर ग्रिड है इंडिया में सबसे ज़्यादा ITI स्टूडेंट के लिए सैलरी प्रोवाइड करती है। अगर मैं बात करूं उसके बाद ऑयल इंडिया में, तो ऑयल इंडिया जो है वो सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है जो एक स्टूडेंट को सैलरी प्रोवाइड करती है। अब अलग अलग पोस्ट वाइज बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे पोस्ट कोड आपको दिखाई देंगे, ये सीरियल नंबर है and number of vacancies. Then है सबसे पहले आपका ट्रेड मैकेनिक, जिसकी किस किस ट्रेड के लिए वैकेंसी है।
सबसे पहले वैकेंसी आप देख सकते हैं मैकेनिक डीजल। भैया अगर आपने मैकेनिक डीजल से कर रखी हो तो 89 पोस्ट, नवासी पोस्ट पर बम्पर रिक्रूटमेंट है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ऑयल इंडिया की तरफ से बहुत दिनों के बाद इतनी बड़ी पोस्ट पर वैकेंसीज देखने को मिल रही है यार। सिर्फ मैकेनिक डीजल के लिए 89 पोस्ट है। ट्रेड से पास आउट होनी चाहिए, यानी कि ITI पास आउट किया है आप बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अट्ठासी ये नवासी पोस्ट पर। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है यहाँ पर ट्रेड सर्टिफिकेट इन फिटर। अब फिटर के लिए इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है 188 पोस्ट पर, बहुत ज़्यादा रिक्रूटमेंट है 188 पोस्ट, जो कि आप देख सकते हैं। ऑलमोस्ट फिटर की वैकेंसी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर लगभग लगभग 35% या 40% लगभग वैकेंसी फिटर ले गया है। ओके, तो फिटर वालों गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, मौका मत छोड़ना। ट्रेड सर्टिफिकेट वेल्डर, वेल्डर के लिए टोटल 6 पोस्ट है, कम है लेकिन ठीक ठाक है। नेक्स्ट है आपकी मैकेनिक ट्रेड के लिए, जो इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है वो कैंडिडेट के लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपकी 24 वैकेंसीज है। उसके बाद है इलेक्ट्रिशियन के लिए, तो इलेक्ट्रिशियन के लिए टोटल कितनी वैकेंसी है, 32। Must processing valid electrical workman permit का, जो कि पार्ट वन क्लास वन या फिर क्लास टू का आपका पास जो है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये परमिट होता है जो इलेक्ट्रिशियन जो भी ट्रेड करते हैं ना, लाइनमैन में किसी भी तरह काम करना होता है, ये डीजीएमएस द्वारा प्राप्त होता है, जो कि परमिट दिया जाता है वर्कमैन का। ओके, तो ये ज़रूरी है, आप हासिल अभी भी कर सकते हैं, टेंशन मत लेना, आपके पास नहीं है तो। नेक्स्ट है आपकी इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए, इसमें टोटल 13 पोस्ट है। मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए यहाँ पर टोटल 10 है। कुछ सर्वेयर ट्रेड के लिए भी वैकेंसी है जो कि 7 पोस्ट पर निकाली गई है। आईटीएसएम या फिर आईसीटीएसएम जो ट्रेड है इसकी भी टोटल 7 वैकेंसीज है। नेक्स्ट है प्लम्बर के लिए, प्लम्बर के लिए भी 6 वैकेंसी है। आरएनएसी के लिए पोस्ट निकाली गई है टोटल 4 पोस्ट पर। उसके बाद मिल जाएगी वायरमैन ट्रेड के लिए, वायरमैन बहुत कम निकलती है फिर भी निकाली गई है 2 पोस्ट पर। दोबारा आपको वायरमैन ट्रेड मिल जाएगी, ये भी 2 पोस्ट पर है। इलेक्ट्रिकल यहाँ पर भी आपको मांगा जाएगा। सर ये वायरमैन 2 जगह क्यों की है? ये आपका पोस्ट कोड 2 है। पोस्ट कोड मतलब होता है, कहीं कहीं आपने जो पोस्ट कोड सुना है ना, वो पोस्ट कोड ये मतलब नहीं होता है कि आपका एक ही जगह होगा, ये दोनों का अलग अलग पोस्ट सिलेक्शन होगा। ओके, तो जिसमें आपका सिलेक्शन होगा अलग अलग जगह पे आपकी पोस्टिंग होगी। नेक्स्ट एक और रिक्रूटमेंट है। अभी मैंने ITI स्टूडेंट के लिए बात की थी, ITI स्टूडेंट के लिए कोई डाउट हो कमेंट कर सकते हैं ध्यानपूर्वक। हाँ, पहले मैंने बता दिया था कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट वैसे भी नहीं अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट हैलिंग फॉर्म होना चाहिए एक्सप्लोरेशन एरिया ऑल इंडिया का, जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ डिब्रूगढ़, तिनसुकिया, शिवानगर, चारसडाई इन असम में स्थित है, एंड चालांग डिस्ट्रिक्ट है जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो ये सारे डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग होना चाहिए। यार ऑयल इंडिया में जब भी रिक्रूटमेंट आती है ना तो ये ज़रूर लिखा होता है यहाँ पर आपकी। गुड न्यूज़ ये है कि ऑयल इंडिया पहले जो है नवरत्ना सेक्टर में आता था, लेकिन अब ये आ चुका है महारत्ना में। इसका इतना ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगा, इतना ज़्यादा टर्नओवर है, ऑयल इंडिया का डिमांड है, आप देख सकते हैं इंडिया में बिगेस्ट पीएसयू में शामिल हो चुका है ऑयल इंडिया महारत्ना सेक्टर में। ओके, तो देख लेना कौन सारे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मैं बता चुका हूँ पहले भी कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। ग्रेड पे देखो सैलरी इसमें आपका दूसरा ग्रेड पे की पे स्केल सैलरी आपको मिलेगी, यानी कि सेकंड पोस्ट है। इसमें छब्बीस हज़ार से लेकर नब्बे हज़ार तक सैलरी, ये भी इकतीस जनवरी तक रहेगी। ये भी पोस्ट कोड आपको मेंशन किया गया है। इसमें साइंस की वैकेंसी है, टोटल तीन पोस्ट पर देख सकते हैं, प्लस Diploma ओटी टेक्नोलॉजी वाले अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगी। यहाँ पर जितनी भी सारी पोस्ट हैं, twelfth pass diploma certificate, twelfth pass diploma ICUT में, twelfth pass sanitary certificate diploma का, ये सारे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बट क्या होगा कि इनमें एक्सपीरियंस मांगी गई है, किसी में दो साल की तो किसी में तीन साल की। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है ग्रेड फोर की जॉब, सॉरी ग्रेड फाइव की, बत्तीस हज़ार से लेकर एक लाख सत्ताईस हज़ार सैलरी मिलेगी। इसमें जो पोस्ट कोड दिखाई देगी इसमें भी twelfth pass first of all होगी नहीं चाहिए, प्लस जीएनएम किया होना चाहिए Diploma जीएनएम में। ओके, अदरवाइज आपने बीएससी नर्सिंग कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि नर्सिंग के लिए रिक्रूटमेंट है। फूड न्यूट्रिशन में यहाँ पर भी आप एलिजिबल है। तीसरी है ग्रेड फाइव की पे स्केल बत्तीस एक लाख सत्ताईस हज़ार, इसमें बीएससी होनी चाहिए, अदरवाइज बीएससी बीए कर रखी है ज्योग्राफी में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आठ पोस्ट पर है, अच्छी रिक्रूटमेंट है। Physics chemistry plus three year के एक्सपीरियंस, इसकी भी वैकेंसीज है। बीएससी जोलॉजी मेजर करती है, यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं, बट Diploma कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपका किया होना चाहिए, मोस्टली थ्री ईयर के एक्सपीरियंस। इसमें भी सात वैकेंसीज है। देखिए गाइस, अभी तक मैंने जितने भी पोस्ट की बात की है वो सारे पोस्ट वाइज आप अपना ट्रेड कैटेगरी वाइज अपनी पोस्ट देख सकते हैं, जिसके अनुसार आप फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। ओके, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एज लिमिट, तो एज लिमिट मैक्स मिनिमम रखा गया अठारह से तीस साल, बाकी बात एज रिलैक्सेशन सभी कैंडिडेट को मिलेगी। एस टी सी वालों को फाइव हंड्रेड, ओबीसी वालों को थ्री इयर्स का, सबके लिए। बट जो ग्रेड फाइव की कुछ जॉबें हैं उसमें बत्तीस साल, कुछ में तैंतीस साल, कुछ में इकतीस साल रखी गई है। ITI स्टूडेंट के लिए श्योर है आपका जो होगा वो तीस साल होगा। सिलेक्शन प्रोसेसर यहाँ पर ऑनलाइन सीबीटी होगा, तो ऑनलाइन एग्जाम्स के माध्यम से ही आपकी सिलेक्शन होगी। जो क्या क्या क्वेश्चन आपकी पूछी जाएगी, आपका मैथ वगैरह से रहेगा। यहाँ पे आपको टोटल ब्यौरा दिया गया है कि आपका क्वेश्चन क्या होता है। इजी एग्जाम होता है यार, ऑयल इंडिया का सबसे इजी एग्जाम मैं यही मानता हूँ। I O C L, B P C L, H P C L जो भी है ना, सबसे अच्छा ऑयल इंडिया है, क्योंकि इसमें एग्जाम उतना ज़्यादा टफ होता नहीं है। ओके गाइस, तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भरने वाले हैं, तो ज़रूर अप्लाई करना। तीस दिसंबर से फॉर्म एक्चुअली में स्टार्ट हो चुकी है और इसकी लास्ट डेट है इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस, तो तीस जनवरी तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। कैसे फॉर्म भरनी है सारी डिटेल्स आपको नोटिफिकेशन में दी गई है। एप्लीकेशन चार्ज भी लगेगा दो सौ रुपये जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए, विद जीएसटी आपको चार्ज देना होगा। एंड जितने भी कैंडिडेट हैं S T S C, P W D, ex serviceman वाले के लिए यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन चार्ज नहीं लगेगा। ओके, तो जाओ जाकर फॉर्म अप्लाई करें। एप्लीकेशन का प्रोसीजर यहाँ पर बताया गया, आप देख सकते हैं कि कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। फिर भी कुछ डाउट है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।